अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर mppsc शिक्षक भर्तियों में आप देखते हैं कि वर्ग 1 2 3 के होते रहते हैं, या Sub Inspector एसआई दरोगा की बात कर रहा हूँ, पुलिस कांस्टेबल, जेल प्रहरी, पटवारी के लिए होते रहते हैं, बहुत सारे ऐसे एग्जाम होते हैं। और इन सब के अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे और नहीं देखे तो कम से कम 4 से 5 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देख लीजिएगा, उन्हें पढ़िए, उनका मूल्यांकन कीजिए और देखिए कहां से किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। और आप देखेंगे कि करंट अफेयर्स यानी कि मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आपके एग्जाम में अच्छी खासी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। और अभी तक आपने देखा है कि जनवरी 2022 से लेकर सितंबर 2022 तक सभी महीनों की महीने बाई महीने हम लोग जो भी करंट की घटनाएं रही हैं उनका एक ओवरव्यू आपकी परीक्षा के लिए कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट हो सकते हैं उनके बारे में बात कर चुके हैं। और मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसमें डली हुई है। आज हमें अक्टूबर 2022 में जो मध्य प्रदेश में घटनाएं घटी हैं उनका एक ओवरव्यू लेना है, उनके बारे में हमें समझना है। आप लोग मध्य प्रदेश को अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं और आप देखेंगे अगर भारत के map में इसे देखें तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश है। भोपाल इसकी राजधानी, इसके इसे 1 नवंबर 1956 में राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश की सीमा महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ से लगती है, 5 राज्यों से लगती है। विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें देखने को मिलेंगी। शिवराज सिंह यहाँ चौहान यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और राज्यपाल बताइए कौन है राज्यपाल यहाँ के, ठीक है, ये सवाल आप लोगों से है। तो इसमें आप देखेंगे अक्टूबर महीने में पहली घटना है हमारी। 1 अक्टूबर 2022 को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने नई दिल्ली में मध्य प्रदेश को रक्तदान अमृत महोत्सव में देश में पहले स्थान पर आने पर अवार्ड प्रदान कर सम्मानित किया है। और प्रदेश के स्वास्थ्य संचालक अनुराग चौधरी ने यह अवार्ड लिया है और बताया कि पूरे देश में 17 सितंबर से यानी कि प्रधानमंत्री के जन्मदिन से शुरू हुए रक्तदान अमृत महोत्सव में अंतिम दिन 1 अक्टूबर तक अनुपातिक रूप से सर्वाधिक रक्तदान कर मध्य प्रदेश पूरे देश में प्रथम स्थान पर आया। और प्रदेश में पहले दिन 17 सितंबर को 31,514 रक्तदाताओं ने रक्तदान कर अमृत महोत्सव में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया। और पूरे अभियान में अवधि में कुल 903 शिविर में छत्तीस हजार छह सौ अंठावन रक्तदाताओं ने रक्तदान किया। और रक्तदान अमृत महोत्सव में विशेष रक्तदान महाअभियान चलाकर रक्तदान शिविर का शिविरों का आयोजन किया गया है। और अभियान के पहले ही दिन में प्रदेश के सभी जिलों में स्वयंसेवी संस्थाएं, एनजीओ और रेड क्रॉस सोसाइटी, अखिल भारतीय तेरापंथ युवक परिषद, विश्वविद्यालय और शैक्षणिक संस्थाओं के सहयोग से विभिन्न जिलों में रक्तदान शिविर लगाए गए हैं। और प्रदेश में रक्तदान अमृत महोत्सव में सभी जिलों के ब्लड सेंटरों द्वारा ब्लॉक एवं ग्राम स्तर पर तक रक्तदान के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए विशेष विशेष कार्यक्रम, कार्यशाला, रैली, नुक्कड़ नाटक और रक्तदान शिविर लगाए गए हैं। और इन शिविरों में जिलों के जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में स्वयंसेवी संगठन और गणमान्य नागरिक शामिल हुए हैं। और महाअभियान में स्वैच्छिक रूप से रक्तदान के लिए इच्छुक नागरिकों का पंजीयन भी किया गया है और जिससे उनके नजदीक के किसी व्यक्ति को रक्त की आवश्यकता होने पर पंजीकृत रक्तदाता से रक्त मिल सके। और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म जन्मदिन पर 17 सितंबर से 1 अक्टूबर 2022 तक पूरे देश में आयोजित रक्तदान अमृत महोत्सव में मध्य प्रदेश को पहला स्थान मिला है देश में। और देखिए रक्तदान से आप देखिए बहुत सारे लोगों की जिंदगियां बचती हैं और आप पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो आप देखिए बराबर फिर खून हो जाता है। तो कई लोगों की एक भ्रांतियां रहती हैं, एक गलत फहमियां रहती हैं कि खून देने से खून कमी हो जाती खून की, ये छोड़िए। अगली खबर एक अक्टूबर 2022 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दल नई दिल्ली में आयोजित समारोह में मध्य प्रदेश को 100 से अधिक शहरों वाले राज्यों की श्रेणी में सबसे स्वच्छ राज्य और इंदौर को देश के स्वच्छतम शहरों का अवार्ड दिया है, यानी कि सम्मान दिया है, पुरस्कार दिया है। और आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश का इंदौर शहर हमेशा स्वच्छता के मामले में टॉप पर बना हुआ है। भारत सरकार द्वारा कराए गए स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में हर साल की तरह मध्य प्रदेश ने एक बार फिर स्वच्छता की कीर्तिमान स्थापित किया है। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में प्रदेश को 16 राष्ट्रीय अवार्ड मिले हैं और प्रदेश के निन्यानवे नगरीय निकायों को स्टार रेटिंग मिली है और 2021 में 27 शहरों को स्टार रेटिंग मिली थी। भोपाल को फाइव स्टार के साथ ही देश की स्वच्छ संवहनीय राजधानी का अवार्ड मिला है। इंदौर प्रथम सेवन स्टार प्रमाणित शहर बना है। उज्जैन को एक लाख से अधिक जनसंख्या श्रेणी के सर्वश्रेष्ठ शहरों में नागरिक सहभागिता का सम्मान मिला है। और एक लाख से देखे तीन लाख जनसंख्या के शहरों में देश का सिटीजन फीडबैक फीडबैक का अवार्ड छिंदवाड़ा को और पंद्रह से पच्चीस हजार श्रेणी में स्वयं संवहनीय शहर का सम्मान पश्चिमी जोन में मुंगावली को और पश्चिमी जोन के पचास हजार से एक लाख जनसंख्या श्रेणी के शहरों में स्वयं संवहनीय शहर का अवार्ड खुरई को और देश के तीसरे सबसे स्वच्छ कैंट का अवार्ड महू कैंट को मिला है।
और इसमें आप देखेंगे कि इसी तरह पश्चिम जोन में 15,000 से 25,000 जनसंख्या की श्रेणी में सबसे तेज बढ़ते शहर का अवार्ड अब्दुल्लागंज को मिला है और 15,000 से कम जनसंख्या श्रेणी में सबसे तेज से आगे बढ़ते शहर का अवार्ड फूप कला को मिला है और 15 से 25,000 जनसंख्या श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ नवाचार का अवार्ड पेटलावाद को और 1 लाख से कम जनसंख्या शहरों में देश में सबसे अधिक नगरीय सहभागिता का अवार्ड बड़ौनी को दिया गया है। इंडियन स्वच्छता लीग में उत्तम प्रदर्शन के लिए उज्जैन और खजुराहो को नेशनल अवार्ड भी दिया गया है, उज्जैन और खजुराहो को। स्वच्छ भारत मिशन में प्रदेश की उपलब्धियां क्या रही हैं? प्रदेश के शत प्रतिशत नगरीय क्षेत्रों में कचरा संग्रहण किया जा रहा है। आप देखते हैं कि आपके गेट के सामने गाड़ी आती है और ले जाती है सूखा कचरा, गीला कचरा, इलेक्ट्रॉनिक कचरा। इसके लिए नगरीय निकायों को 5423 से अधिक मोटर मोटराइज्ड वाहन उपलब्ध कराए गए हैं। इन वाहनों में जीपीएस और पीए सिस्टम लगाए गए हैं। गीले कचरे के प्रसंस्करण और निष्पादन के लिए होम कंपोस्टिंग को प्रोत्साहन किया जा रहा है और निकायों की केंद्रीकृत कंपोस्टिंग इकाइयों में संग्रहित गीले कचरे की कंपोस्ट बनाई जाती है और यह कंपोस्ट नगरीय क्षेत्रों में लगे ग्रामीण क्षेत्रों में खाद के रूप में उपयोग की जाती है, देसी खाद। और सूखे कचरे के प्रसंस्करण के लिए 256 नगरीय निकायों में 275 मटेरियल रिकवरी फैसिलिटी इकाई का निर्माण किया गया है। और आप देखें निकायों में लेगेसी अपशिष्ट को पूरी तरह समाप्त करने का लक्ष्य अब तक 50 निकायों के शत प्रतिशत लेगेसी अपशिष्ट का प्रसंस्करण कर दिया गया है। और प्रदेश में 60 नगरीय निकायों को 5 एकीकृत ठोस अपशिष्ट प्रबंधन क्लस्टर के तहत कवर किया गया है। इसके अलावा 316 नगरीय निकायों में स्टैंड एलोन परियोजनाओं के क्रियान्वयन के लिए कार्रवाई की जा रही है और फीकल स्लेज के निष्पादन को प्राथमिकता में शामिल करते हुए तीन सौ चौवन एफ एस टी पी और अंठावन निकायों में इक्यावन एस टी पी संचालित है। इसमें क्या है? संचालित है, ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर आप देखें 2 अक्टूबर 2022 की है। इस दिन महात्मा गांधी गांधी जी के जयंती पर अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित पुरस्कार समारोह में स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 में पश्चिम जोन में उत्कृष्ट कार्य करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश को प्रथम पुरस्कार दिया गया है। और इसी प्रकार आप देखिए पश्चिम जोन में उत्कृष्ट कार्य करने वाले जिलों में भोपाल को प्रथम और इंदौर को तृतीय पुरस्कार मिला है। सुजलम जीरो अभियान में श्रेष्ठ कार्य के लिए मध्य प्रदेश को प्रथम और सुजलम 2.0 अभियान में चतुर्थ पुरस्कार प्राप्त मिला है। ये पुरस्कार केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने दिए हैं। और मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले को स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 पुरस्कार समारोह में हर घर जल प्रमाणित जिला घोषित करने के लिए सम्मानित किया गया है। और बुरहानपुर में सभी गांवों ने ग्राम सभाओं सभाएं आयोजित कर सत्यापित किया है कि उनके सभी घरों, शालाओं और आंगनबाड़ी में आंगनबाड़ी में सुरक्षित पीने का पानी सही मात्रा में नियमित रूप से मिल रहा है। क्या हो रहा है? मिल रहा है।
अगली खबर आप देखेंगे, ये सात अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग ने बताया कि राज्य शासन ने मिशन वात्सल्य की निगरानी, मूल्यांकन और समीक्षा के लिए राज्य बाल कल्याण एवं संरक्षण समिति गठित की है। और विभाग से मिली जानकारी के अनुसार पूर्व में गठित राज्य बाल संरक्षण समिति को अधिक्रमित करते हुए इस समिति का गठन किया गया है। और अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव महिला बाल विकास समिति के अध्यक्ष इस समिति के अध्यक्ष होंगे। और समिति में प्रमुख सचिव स्तर के सदस्यों में गृह, सामाजिक न्याय एवं निःशक्त कल्याण, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण, विधि और विधायी कार्य, स्कूल शिक्षा, खेल एवं युवा कल्याण, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, तकनीकी शिक्षा, कौशल विकास एवं रोजगार, नगरीय विकास एवं आवास, श्रम, उच्च शिक्षा, चिकित्सा शिक्षा, अनुसूचित जाति कल्याण, जनजातीय कार्य और सचिव मध्य प्रदेश राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग में को शामिल किया गया है। और समिति में आयुक्त संचालक महिला बाल विकास सदस्य सचिव होंगे। और समिति प्रत्येक वर्ष तीन मास में मिशन वात्सल्य दिशा निर्देशों का क्रियान्वयन, मूल्यांकन और समीक्षा करेगी। इसमें ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर सात अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग ने बताया कि राज्य शासन ने मध्य प्रदेश कंप्रेस्ड बायोगैस उत्पादन योजना के क्रियान्वयन, निगरानी, समीक्षा के लिए कृषि उत्पादन आयुक्त की अध्यक्षता में समिति गठित की है। और इस समिति में अपर मुख्य सचिव पशुपालन, डेयरी, किसान कल्याण, कृषि विकास और वन को सदस्य बनाया है। और आप देखें इसके अतिरिक्त प्रमुख सचिव सहकारिता, ऊर्जा, औद्योगिक नीति और निवेश प्रोत्साहन, पंचायत एवं ग्रामीण विकास, नगरीय विकास आवास, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा, पर्यावरण, चिकित्सा शिक्षा, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण एवं सचिव सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम भी सदस्य होंगे। और समिति में प्रमुख सचिव खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण सदस्य सचिव होंगे। और समिति में समिति प्रदेश में कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट स्थापना के संबंध में कृषि, वन अपशिष्ट, डिस्टिलरी अपशिष्ट और नगरीय निकायों के ठोस अपशिष्ट उपलब्धता की समीक्षा करेगी। और साथ ही योजना से संबंधित कार्य योजना बनाने और प्रदेश में उपलब्ध विभिन्न भौगोलिक अपशिष्टों के अनुसार बायोगैस प्लांट स्थापना के लिए सुझाव दिएगी। समिति तीन माह में कम से कम एक बैठक भी अवश्य करेगी, एक बार बैठक करेगी ये। अगली खबर आप देखेंगे नौ अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के राजस्व एवं परिवहन मंत्री हैं गोविंद सिंह राजपूत ने। इन्होंने कहा है कि श्योपुर एवं दतिया जिले से साइबर तहसीलें बनाने के पायलट प्रोजेक्ट की सफलता के बाद इस नवाचार की योजना के द्वितीय चरण को इंदौर, हरदा, डिंडोरी और सागर में लागू किया जा रहा है और ये सीहोर दतिया से शुरू हुए थे। राजस्व एवं परिवहन मंत्री ने बताया कि साइबर तहसील लागू करने वाला मध्य प्रदेश देश का एक लौता राज्य है और जिसने इस अभिनय अभिनव प्रयोग के जरिए लंबित राजस्व प्रकरणों के निराकरण में असातीत सफलता पाई है। और मंत्री ने कहा है कि द्वितीय पायलट प्रोजेक्ट की सफलता के बाद इसे पूरे राज्य में लागू करने की योजना बनाई जा रही है। और उन्होंने कहा है कि पायलट प्रोजेक्ट के सेकेंड फेज फेज की सफलता का आकलन करने के लिए छह महीने तक इसके परिणाम का अध्ययन किया जाएगा और फिर इसे पूरे राज्य में लागू कर दिया जाएगा। फिर आप देखें, याद रहे, अविवादित नामांतरण बंटवारे के प्रकरणों को सरलता से निपटाने के लिए साइबर तहसील का गठन किया गया है और जिस जिले में साइबर तहसील कार्य करेगी उस जिले के लोगों को अविवादित नामांतरण बंटवारे के प्रकरणों के लिए तहसील कार्य जाने की जरूरत नहीं होगी। ऑनलाइन आवेदन करके ऐसी अविवादित नामांतरण बंटवारे के प्रकरणों का निराकरण हो सकेगा। तो ये भी देखने को मिलेगा। अगली खबर 10 अक्टूबर 2022 को गुजरात में चल रहे 36वें राष्ट्रीय खेलों में मध्य प्रदेश के पेडो कोरी और सिद्धि गुप्ता ने मलखम्ब में स्वर्ण पदक जीता है। मलखम्ब मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय राज्य खेल है ना। सिद्धि गुप्ता ने पोल मलखम्ब में स्वर्ण पदक जीता है और रोम मलखम्ब में रजत पदक हासिल किया है। और पेडो कोरी ने हैकिंग मलखम्ब में आप देखेंगे हैगिंग मलखम्ब में स्वर्ण पदक जीता है, गोल्ड। इसके अलावा राज्य की ही राजवीर पवार ने रोप मलखम्ब में रजत पदक जीता है और चंद्रशेखर चौहान ने रोप और पोल मलखम्ब इवेंट में क्रमशः एक एक कांस्य पदक हासिल किया है। और छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में अब तक मध्य प्रदेश ने 19 स्वर्ण, 23 रजत और 17 कांस्य पदक के साथ कुल उनसठ पदक जीते हैं। कितने? उनसठ पदक। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। इस खिलाड़ी का संबंध किससे है, इसने क्या जीता है, ये जरूर आप लोग खिलाड़ियों के खेल के बारे में याद रखा करिएगा। अगली खबर है आपकी, ये आप देखिए 11 अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने उज्जैन के विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर मंदिर में श्री महाकाल लोक का लोकार्पण कर राष्ट्र को समर्पित किया है। और आपको मालूम होगा कि उज्जैन आपका सिपरा नदी के किनारे है और आप ये को ये भी मालूम होना चाहिए यहाँ कुंभ का मेला भी लगता है। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा रिमोट का बटन दबाते ही रंगीन कलावे रक्षा सूत्र निर्मित शिवलिंग के रूप में भगवान महाकाल मानो स्वयं प्रकट हो गए हों। साथ ही पूरा वातावरण शिवमय हो गया। और प्रधानमंत्री को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने श्री महाकाल लोक में निर्मित भित्ति चित्रों, स्तंभों, प्रतिमाओं में वर्णित शिव लीलाओं की जानकारी दी है। और इस दौरान राज्यपाल मंगूभाई पटेल भी उपस्थित थे। और प्रधानमंत्री ने श्री महाकाल लोक में भगवान श्री शंकर की ध्यानस्थ प्रतिमा, सप्तऋषि मंडल आदि का अवलोकन किया है। इसके बाद उन्होंने इको ई कार्ट में बैठकर नौ सौ मीटर लंबे श्री महाकाल लोक परिसर में निर्मित नैभाभिराम धार्मिक अध्यात्म और शिव लीला पर आधारित कला रूपों का अवलोकन भी किया है। और आप देखिए भारत में विभिन्न हिस्सों से आए लगभग 700 कलाकारों ने अपने नृत्य, गीत और अभिनय से भगवान शिव की लीलाओं की प्रस्तुति दी है। और भारत सहित दुनिया के 40 देश इस आध्यात्मिक और अलौकिक अद्वितीय अद्भुत अनुभूति के साक्षी बने।
राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री चौहान के नेतृत्व में सिंहस्थ कुंभ 2016 में उज्जैन में विश्व स्तरीय अधोसंरचना का विकास किया गया था और मुख्यमंत्री चौहान के नेतृत्व में बनारस कॉरिडोर की तर्ज पर श्री महाकाल लोक बनाया जा रहा है और श्री महाकाल लोक क्षेत्र विकास परियोजना की अनुमानित लागत 800 करोड़ रुपए है। और ये आप देखेंगे कि योजना के प्रथम चरण में भगवान श्री महाकालेश्वर के आंगन में छोटे और बड़े रुद्र सागर, हरिसिद्ध मंदिर, चार चारधाम मंदिर, विक्रम टीला आदि का विकास किया गया है। और लोकार्पित प्रथम चरण में 350 करोड़ रुपए से Mahakal plaza, Mahakal corridor, midway zone, Mahakal theme park और घाट एवं डेक एरिया, नूतन school complex, Ganesh school complex आदि का कार्य पूर्ण हो चुका है। महाकाल कॉरिडोर के प्रथम घटक में पैदल चलने के लिए उपयुक्त 200 मीटर लंबा मार्ग बनाया गया है और इसमें आप देखें 20 फीट ऊंची और 500 मीटर लंबी म्यूरल वाल बनाई गई है और साथ ही 108 शिव मंदिर, शिव स्तंभ, शिव की मुद्राएं सहित विविध प्रतिमाएं निर्मित हो चुकी हैं जो अलग ही छटा बिखेर रही हैं। Lotus pond, open area theatre और lake front area, e rickshaw एवं आकस्मिक वाहनों के लिए मार्ग भी बनाए गए हैं। बड़े रुद्र सागर की झील में स्वच्छ पानी भरा है गया है और साथ ही यह भी सुनिश्चित किया गया है कि यह पानी स्वच्छ भी रहे, यानी कि स्वच्छ भी रहे। और श्री महाकाल लोक के दूसरे चरण में महाराज महाराजवाड़ा परिसर का विकास किया जाए जाना जाएगा और जिसमें ऐतिहासिक महाराजवाड़ा भवन का हेरिटेज के रूप में पुनः उपयोग, कुंभ संग्रहालय के रूप में पुराने अवशेषों का समावेश कर महाकाल मंदिर परिसर से एकीकरण किया जाएगा और दूसरे चरण के कार्य 2023-24 में पूरे हो जाएंगे, पूर्ण हो जाएंगे। ठीक है, अगली खबर है आपकी 12 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के वन मंत्री डॉक्टर कुंवर विजय शाह, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा, उद्योग नीति निवेश प्रोत्साहन मंत्री राजवर्धन सिंह ने Dalit Indian chamber of commerce and industry के mega S C S T business conclave ex and expo का शुभारंभ किया है। और मध्य प्रदेश शासन के सहयोग से रविंद्र भवन में डिक्की द्वारा S C S T mega business conclave and expo में चार सत्रों में देश भर से आए ख्यात उद्यमियों में ने अपनी सफलता के अनुभव साझा किए। और सचिव एमएसएमई पी नरहरि ने कहा कि एमएसएमई उभरते सेक्टर्स पर संस्करण, एग्रो, खिलौना निर्माण और फर्नीचर के क्षेत्र में उद्योग स्थापित करने में सहयोग करता है। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश ने खिलौना फर्नीचर में आत्मनिर्भरता के लिए पॉलिसी बनाई। और आप देखें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जन, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग के युवा को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने की दिशा में राज्य सरकार द्वारा समस्त सतत प्रयत्नशील है और सरकार ने अनुसूचित जाति जनजाति के लिए उद्योग स्थापित करने के उद्देश्य से योजना में विशेष प्रावधान किए हैं। और Dalit Indian chamber of commerce and industry के नेशनल प्रेसिडेंट पद्मश्री रवि कुमार नर्रा ने कहा है कि केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार ने शासकीय योजनाओं में विशेष प्रावधान कर अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के मुख्य धारा में लाने के लिए सतत प्रयासरत है।
और प्रदेश के 25 जिलों में उद्यमियों द्वारा स्टॉल लगाकर अपने उत्पादों का प्रदर्शन किया गया है और इसमें दूसरे 5 राज्य से भी उद्यमियों ने स्टॉल लगाकर वो अपने उत्पादों का प्रदर्शन किया है। और याद रहे, Dalit Indian chamber of commerce और सहायता और उद्यमिता के माध्यम से डॉक्टर अंबेडकर के आर्थिक सशक्तिकरण के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए काम करता है और इसकी स्थापना 2005 में की गई थी। कब की गई थी? 2005 में की गई थी। अगली खबर आप देखेंगे, 13 अक्टूबर 2022 को केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने अपने ट्वीट में बताया कि मध्य प्रदेश में उज्जैन रोपवे के लिए 209 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। यह रोपवे उज्जैन रेलवे स्टेशन से महाकाल मंदिर तक 2 किलोमीटर की लंबाई में स्थापित किया जाएगा और इस रोपवे टेंडर के निर्माण से रेलवे स्टेशन से महाकाल मंदिर तक की दूरी 5 मिनट में तय होगी। और नितिन गडकरी साहब ने ट्वीट के अनुसार जुलाई 2023 से रोपवे का निर्माण कार्य शुरू होगा और इस रोपवे स्टेशन में लोगों के लिए फूड जोन, प्रतीक्षालय, शौचालय के बाद साथ बस और कार पार्किंग की सुविधा भी यहाँ मिलेगी आपको, तो ये भी आपको देखने को मिलेगी। अगली खबर आप देखें, 13 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के मौसम विभाग विभाग विज्ञान विभाग भोपाल के प्रमुख डॉक्टर आर वाला सुब्रमण्यम ने बताया कि मध्य प्रदेश मौसम विज्ञान विभाग आई I S E R और I am S B द्वारा ट्रापमेट 2022 का आयोजन इस बार मध्य प्रदेश में होगा। कहाँ? मध्य प्रदेश में। मंत्री कमल, कमल पटेल ने बताया कि ट्रॉपमेट 2022 में मध्य प्रदेश की कृषि एवं पर्यावरण मौसम की भविष्यवाणी और आने वाले मौसमी घटनाओं और चुनौतियों पर विशेष चर्चा होगी और जिससे किसानों और जनता को लाभ होगा। और ट्रॉप मेट 2022 में चर्चा और शोध के परिणामों से कृषि के क्षेत्र में अधिकाधिक लाभ होने की उम्मीद होगी। और उन्होंने बताया कि इससे, इसमें देश के 400 से अधिक मौसम, आप देखें मौसम वैज्ञानिक, कृषि मौसम वैज्ञानिक, पर्यावरणविद और शोधार्थी शामिल होंगे। और याद रहे, ट्रॉप मेट 2022 का आयोजन भोपाल में आगामी 29 नवंबर से 2 दिसंबर तक किया जाएगा। ये अगली खबर है आपकी, 14 अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में संपन्न नर्मदा नियंत्रण मंडल की 75वीं बैठक में मध्य प्रदेश में नर्मदा जल उपयोग के लिए 11,540 करोड़ रुपए लागत की 5 सिंचाई परियोजनाओं के लिए निर्माण कार्यों हेतु निविदाएं स्वीकृत करने का निर्णय लिया गया है। और इन परियोजनाओं के क्रियान्वयन से मध्य प्रदेश के हिस्से के 223 एम ए एफ नर्मदा जल का उपयोग सुनिश्चित होगा और इस, इन परियोजनाओं के निर्माण से लगभग 2,14,000 हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई होगी और 1000 मेगावाट विद्युत उत्पादन भी होगा। और बैठक में जो निविदाएं स्वीकृत की गई हैं उनमें डिंडोरी जिले की अपर नर्मदा 45,600 हेक्टेयर, होशंगाबाद जिले की दूधी 55,410 हेक्टेयर और नरसिंहपुर जिले की शक्कर पेंच लिंक पंचानवे हजार आठ सौ उनतालीस हेक्टर, मंडला जिले की वसानिया आठ हजार सात सौ अस्सी हेक्टर और सीहोर जिले की डोबी आठ हजार पाँच सौ चवालीस हेक्टर क्षेत्र में सिंचाई की परियोजनाएं शामिल होंगी। और मुख्यमंत्री ने बरगी परियोजना की सलीमनाबाद टनल का कार्य जून 2023 तक पूर्ण करने के निर्देश दिए हैं। और टनल के बाद निकाल निकलने वाली रीवा शाखा नहर के लिए भी दो ग्रुप में निविदाएं स्वीकृत की गई हैं। इनमें बयालीस हजार सात सौ हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा निर्मित होगी, ये भी देखने को मिलेगी। चलिए अब अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये सोलह अक्टूबर 2022 को केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री हमारे होम मिनिस्टर साहब अमित शाह ने मध्य प्रदेश दौरे के दौरान ग्वालियर के जयविलास पैलेस स्थित म्यूजियम में गाथा स्वराज की प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है। और गाथा स्वराज की गैलरी को मराठा साम्राज्य के संस्थापक शिवाजी महाराज महाराज और सिंधिया साम्राज्य के संस्थापक महादजी सिंधिया को समर्पित किया गया है। और प्रदर्शनी में देश के प्रमुख मराठा शासक सिंधिया, गायकवाड़, होलकर, निवालकर, भोंसले और पवार जी जैसी तीस मराठा रियासतों का उल्लेख किया गया है। और मराठी गैलरी में तैयार की गई मराठा छात्राणियों के स्टैंड में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को भी मराठा छात्राणी के रूप में स्थान दिया गया है। और इसमें वीरांगना झांसी की रानी के अलावा सिंधिया रियासत की महारानी रही वैजाबाई से लेकर राजमाता विजयराजे सिंधिया तक के सुंदर और भाव भावनात्मक पोर्ट्रेट लगाए गए हैं। और आप देखेंगे कि जयविलास पैलेस भव्यता और सुंदरता का अनुपम उदाहरण है। सिंधिया खानदान के इतिहास का वर्णन करने वाले इस महल के ही एक हिस्से में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी रहते हैं, जो वहीं इसके दूसरे हिस्से को भव्य संग्रहालय में बदल दिया गया है। और यह महल तकरीबन आप देखें 40 एकड़ 12 लाख स्क्वायर फीट में फैला हुआ है। और ग्वालियर रियासत में महाराज जयाजी राव सिंधिया ने इस खूबसूरत महल को अठारह सौ चौहत्तर में बनवाया था, जो कि ज्योतिरादित्य सिंधिया के दादा थे। और फ्रांसीसी आर्किटेक्ट सर माइकल फेलोस ने इस महल को डिजाइन किया था। और जयविलास में 400 कमरे हैं। अठारह सौ चौहत्तर में जयविलास के निर्माण में एक करोड़ रुपए खर्च हुए थे और विदेशी कारीगरों की मदद से जयविलास महल को बनाने में 12 साल का समय लगा था। और जयविलास पैलेस में साल उन्नीस सौ चौंसठ में म्यूजियम शुरू हुआ था। महल की दूसरी मंजिल पर बने दरबार हॉल को जयविलास महल की शान कहा जाता है। हॉल की दीवारों और छत को पूरी तरह सोने, हीरे, जवाहरात से सजाया गया है। इस पर दुनिया का सबसे ज्यादा वजनी पैंतीस सौ किलोग्राम झूमर लगाया गया है। और जयविलास पैलेस इटली की टस्कन और कोरिथियन शैली से में बना न केवल भारत बल्कि दुनिया के चुनिंदा महलों में से एक है। दिवंगत राजमाता विजयराजे सिंधिया द्वारा अपने पति महाराजा जीवाजी राव सिंधिया की स्मृति में महल में एक म्यूजियम का निर्माण कराया गया था और जिसमें सिंधिया राज परिवार की गाथा करते हुए उनके परिवार से जुड़े सामानों को संरक्षित किया गया है। यह म्यूजियम दुनिया के गिने चुने शाही म्यूजियम में से एक है और जिसे देखने देश दुनिया से हजारों दर्शक हर साल ग्वालियर जाते हैं। और आप भी गए होंगे तो आपने भी देखा होगा।
अगली खबर 17 अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश में एमएसएमई की एमएसएमई को औद्योगिक भूमि भवन आवंटन और प्रबंधन नियम 2021 में निहित प्रक्रियाओं को सरलीकृत, विकास उन्मुखी और अधिक प्रभावी बनाने के नियम में संशोधन करने का निर्णय लिया है। और विभाग के अधिपत्य की अविकसित भूमि का आवंटन मध्यम उद्यम को किया जा सकता है सकेगा और समस्त विकसित एवं विकसित किए जाने वाले औद्योगिक भूखंड का आवंटन प्रथम आओ प्रथम पाओ की प्रक्रिया से सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल से किया जाएगा। और बंद औद्योगिक इकाइयां जो कम से कम पाँच वर्ष तक उत्पादन में रही हो, कम से कम दो वर्ष से बंद हो, को आवंटित भूखंड के समुचित उपयोग के लिए उपयोग के दृष्टिगत नवीन औद्योगिक स्थापना के भूखंड का विभाजन कर हस्तांतरण हेतु सशर्त अनुमति पत्र पत्रता अनुसार प्रदान की जाएगी। और फर्नीचर क्लस्टर को बढ़ावा देने की दृष्टि से औद्योगिक क्षेत्रों में आवंटन के लिए प्रतिबंधित गतिविधियों की सूची से आरा मशीन को विलोपित किया गया है। और औद्योगिक इकाइयों की स्थापना से राज्य शासन की मंशा के अनुरूप स्थानीय व्यक्तियों को रोजगार के अधिक अवसर उपलब्ध हो सकेंगे और एमएसएमई सेक्टर में भी उद्यम स्थापना और संचालन में सुगमता भी देखने को मिलेगी। अगली खबर है, आप देखेंगे, ये आप देखें 17 अक्टूबर 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद ने सीहोर जिले की सीप अंबर सिंचाई कॉम्प्लेक्स परियोजना के लिए 346 करोड़ बारह लाख रुपए की पुनरीक्षित प्रशासकीय स्वीकृति के साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। और सीप अंबर सिंचाई कॉम्प्लेक्स परियोजना से सीहोर जिले के सैंतालीस ग्रामों के पंद्रह हजार दो सौ चौरासी हेक्टेयर सेंच क्षेत्र में सिंचाई सुविधा का लाभ होगा। और मंत्रिपरिषद ने ओंकारेश्वर में आचार्य शंकर की 108 फीट ऊंची बहुधाती प्रतिमा और पेडेस्टल के निर्माण कार्य के लिए न्यूनतम दर अनुसार पुनरीक्षित लागत एक सौ अंठानवे करोड़ पच्चीस लाख रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की है। और प्रदेश में ऐसी उचित दुकानें, मूल्य की दुकानें जहां सेल्समैन नहीं है और पात्र स्व सहायता समूह द्वारा दुकान संचालन करने की सहमति दी गई है, उन समूह को ऐसी दुकानें आपसी सहमति से हस्तांतरित करने की अनुमति मंत्रिपरिषद द्वारा की गई। दुकान हस्तांतरण के लिए प्रत्येक जिले में कलेक्टर की अध्यक्षता में समिति गठित होगी। और याद रहे, प्रदेश में कुल छब्बीस हजार तिरसठ उचित मूल्य दुकानें हैं, जिनमें से आप देखिए चार हजार एक सौ छियासठ नगरीय और इक्कीस हजार आठ सौ संतानवे ग्रामीण क्षेत्रों में संचालित हैं। और मंत्रिपरिषद ने अटल बिहारी वाजपेयी सुशासन एवं नीति विश्लेषण संस्थान में मुख्यमंत्री youth internship for professional development programme को दो वर्ष के लिए संचालित करने की स्वीकृति दी है। और मुख्यमंत्री youth internship for professional development programme में स्नातक और स्नातकोत्तर की शिक्षा पूर्ण कर चुके चार हजार छह सौ पंचानवे इंटर्न शामिल होंगे और प्रत्येक विकासखंड में पंद्रह इंटर्न की नियुक्ति की जाएगी। और मंत्रिपरिषद ने श्री तुलसी पीठ सेवा समिति न्यास द्वारा संचालित श्री तुलसी प्रज्ञाचक्षु दिव्यांग उच्चतर माध्यमिक विद्यालय चित्रकूट की समस्त चल अचल संपत्तियों का हस्तांतरण महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय को विद्यालय संचालित हेतु करने का निर्णय लिया है इसमें।
अगली खबर है, आप देखेंगे ए 19 अक्टूबर 2022 को राजकोट गुजरात में इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव में मध्य प्रदेश को प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट अवार्ड श्रेणी में देश में दूसरा स्थान और पीएम ए वाई अवार्ड 2021 अनुपात 150 डेज चैलेंज में प्रदेश को उत्कृष्ट प्रदर्शन के आधार पर कुल आठ अवार्ड दिए गए। कितने? आठ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजकोट में इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव में मध्य प्रदेश के नगरीय विकास और आवास मंत्री भूपेन्द्र सिंह को बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट का अवार्ड दिया है। और विशेष शैली अवार्ड में मध्य प्रदेश के best state for convergence convergence ने में, में गुजरात के साथ best state for conducting I EC activity में झारखंड और अरुणाचल प्रदेश के साथ और बेस्ट परफॉर्मिंग एसएलटीसी में उत्तर प्रदेश और गुजरात के साथ सह विजेता बना है। म्यूनिसिपल अवार्ड सिटी लेवल में बेस्ट परफॉर्मिंग म्यूनिसिपल अवार्ड नगर पालक निगम देवास को द्वितीय स्थान, बेस्ट परफॉर्मिंग म्यूनिसिपल काउंसिल में नगर पालिका परिषद गोहद जिला भंड को द्वितीय स्थान, बेस्ट परफॉर्मिंग नगर पंचायत में नगर परिषद जोबट जिला अलीराजपुर को प्रथम स्थान और best C L T C L T C award नगर पालिक निगम देवास नगर पालिका परिषद गोहद और नगर परिषद जोबट को मिला है। इसमें इस तरह के पुरस्कार भी आप देखते हैं दिए जाते हैं, तो उन्हें भी एक जानकारी रखा करिएगा। 20 अक्टूबर 2022 को नई दिल्ली के अशोक होटल में हुए घोषणा कार्यक्रम में केंद्रीय एवं युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर ने पांचवें खेलो इंडिया यूथ यूथ गेम्स 2022 की मसाल मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को सौंपते हुए बताया कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी इस बार मध्य प्रदेश करेगा। और पांचवें खेल खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 का आयोजन प्रदेश के आठ नगरों नगर भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, मंडला, महेश्वर, बालाघाट में 31 जनवरी से 11 फरवरी 2023 के बीच होगा। और मुख्यमंत्री ने बताया कि राज्य में वर्ष 2003 में खेल बजट 5 करोड़ रुपए था, जो अब बढ़कर 350 करोड़ रुपए होगा और प्रदेश में 18 खेलों की 11 अकादमियां स्थापित की गई हैं। उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश में खेल के इंफ्रास्ट्रक्चर को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बनाने की कोशिश की जा रही है और जिससे खिलाड़ियों को न सिर्फ अकादमी बुनियादी सुविधाएं मिलेंगी बल्कि हर जिले में स्टेडियम, मिनी स्टेडियम, कोचिंग और प्रशिक्षण की व्यवस्था भी बेहतरीन मिलेगी यहाँ। और मुख्यमंत्री ने बताया कि मध्य प्रदेश में खेलों का वातावरण बनाए रखने के लिए ग्राम पंचायत स्तर पर विभिन्न खेल प्रतियोगिताएं की जा रही हैं। इनमें इसमें बुजुर्गों को गाँव की प्रतियोगिताएं भी की गई हैं, करवाई गई हैं। उन्होंने बताया कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स में पहली बार पारंपरिक खेल मलखम्ब को भी शामिल किया गया है और मध्य प्रदेश मलखम्ब का राज्य खेल है ना, और इस खेल में राज्य के खिलाड़ियों का प्रदर्शन देश में अग्रणी है। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 में मध्य प्रदेश के पारंपरिक खेल मलखम्ब और ब्रेक डांसिंग के खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया था। ब्रेक डांस को पेरिस ओलंपिक 2024 में खेल के रूप में शामिल किया गया है, तो ये भी याद रखिएगा।
अगली खबर है, आप देखेंगे 21 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश आयुष विभाग ने आयुर्वेद दिवस के अवसर आयोजन के संबंध में जिला आयुष कार्यालय को दिशा निर्देश जारी करते हुए बताया कि प्रदेश में सातवां राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस 23 अक्टूबर को मनाया जाएगा। कब? 23 अक्टूबर को। और इस वर्ष राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस की थीम हर दिन हर घर आयुर्वेद रखी गई है। ये थीम जरूर याद रखा करेगा। और कार्यक्रम की रूपरेखा आयुर्वेद दो थीम को रखकर तैयार की गई है। और इस दिन आयुर्वेद के महत्व पर केंद्रित अनेक कार्यक्रम होंगे और जिला स्तर पर आयुर्वेद के जानकार विशेषज्ञों के व्याख्यान के कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। और प्रदेश के आयुर्वेद महाविद्यालयों में आप देखें 23 सितंबर से आयुर्वेद के महत्व पर केंद्रित विभिन्न प्रतियोगिताएं निरंतर हो रही हैं और जिनमें भाषण प्रतियोगिता के अलावा स्वास्थ्य जागरूकता शिविर की गतिविधियां भी प्रमुख हैं। और शिविर में जन सामान्य को संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद, आयुर्वेद आहार जिनमें मोटा अनाज की उपयोगिता, वरिष्ठ जनों के लिए आयुर्वेद की उपयोगिता के साथ मानसिक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद की उपयोगिता के बारे में जानकारी दी जा रही है और जन जन सामान्य की औषधीय पौधों के महत्व के बारे में भी जानकारी दी जा रही है। और इसमें याद रखिए कि आयुर्वेद दिवस धन्वंतरी जयंती के मौके पर 2016 से लगातार आयोजित किया जा रहा है। ये पहली बार 2016 में आयोजित हुआ था। और प्रदेश में सात शासकीय सात शासकीय आयुर्वेद अस्पताल और सत्रह सौ तिहत्तर आयुष औषधालय और हेल्थ वेलनेस सेंटर भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे यहाँ। ये आप देखिए अगली खबर है आपकी 22 अक्टूबर 2022 को दिल्ली में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार 2021 सम्मान समारोह में मध्य प्रदेश के शिल्पकार मुबारक खत्री को master artisan of the year का खिताब प्रदान किया गया है। और इन्हें उनकी असाधारण शिल्प कौशल और उनकी पारंपरिक शिल्प बाग पेंट में महत्वपूर्ण योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। और ये पुरस्कार आप देखें शिल्प ग्राम संगठन द्वारा दिया जाता है और शिल्प ग्राम विश्व शिल्पी परिषद की राष्ट्रीय इकाई है। और मुख्य अतिथि साद अल कद्दुमी अध्यक्ष विश्व शिल्प परिषद के हैं। प्रसून जोशी जो सेंसर बोर्ड ऑफ इंडिया के प्रमुख हैं, इनकी उपस्थिति में दिल्ली में पुरस्कार समारोह आयोजित किया गया। और अंतर्राष्ट्रीय शिल्प पुरस्कार के लिए लगभग 40 देशों से नामांकन प्राप्त हुए थे और जिसमें मध्य प्रदेश के एकमात्र शिल्पकार मुबारक खत्री को 2021 के लिए चुना गया। इसमें मुबारक ने बाग ब्लॉक बाग ब्लॉक पेंट के अपने पारंपरिक शिल्प के पुनरुद्धार का काम किया है। और मुबारक खत्री को उनके आधुनिक नवाचारों और बाग के लिए शिल्प में योगदान के लिए 2017 के राष्ट्रीय हस्तशिल्प पुरस्कार के लिए भी चुना गया था और जो आने वाले दिनों में भारतीय भारत के माननीय राष्ट्रपति द्वारा उन्हें दिया जाएगा। और मुबारक खत्री ने अपने पारंपरिक कला को समर्पण और भक्ति के साथ संरक्षित किया है और सैकड़ों आदिवासी युवाओं को उन्होंने प्रशिक्षित भी किया है, यानी कि शिक्षा दी है। और उन्होंने आजीविका कमाने के लिए रोजगार के साधन भी उपलब्ध कराए हैं। और शिल्पकार मुबारक खत्री ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनों में अपनी आधुनिक नवाचारों को वहां प्रस्तुत भी किया है।
इसी तरह आप देखेंगे अगली खबर है 25 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के अशोकनगर निवासी विनीत शर्मा ने देश के सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता मिस्टर इंडिया का खिताब अपने नाम किया है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है विनीत शर्मा। और इस उपलब्धि के उपलक्ष्य में मुख्यमंत्री ने उनके द्वारा प्रतिदिन आयोजित होने वाली पौधरोपण कार्यक्रम में विनीत शर्मा को शामिल कर उनके साथ पेड़ भी लगाया और साथ ही इस प्रतियोगिता को जीतने वाले प्रदेश के पहले युवा बनने पर इस गौरव को मध्य प्रदेश की उपलब्धि बताया। रूबरू मिस्टर इंडिया 2020 विजेता विनीत शर्मा मिस्टर इंडिया संगठन के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं और देश में सबसे बड़ी पुरुष प्रतियोगिता आयोजित कराने वाली कंपनी रूबरू मिस्टर इंडिया के 18वें संस्करण में जिन लोगों को फाइन, फाइनलिस्ट के तौर पर सेलेक्ट किया गया था उनमें विनीत मध्य प्रदेश के अकेले व्यक्ति थे। और इस प्रतियोगिता में करीब तीन कितना तीस हजार लोगों ने भाग लिया था और छह अलग अलग राउंड में व्यक्तित्व, आत्मविश्वास, कम्युनिकेशन स्किल और अपनी आकर्षक छवि के दम पर विनीत मिस्टर इंडिया की फाइनलिस्ट बने हैं। और विनीत शर्मा वर्तमान में इंदौर में खुद की एक कंपनी त्र्यंबकेश्वर कंस्ट्रक्शन और इंटीरियर डिजाइन चलाते हैं और विनीत सिविल इंजीनियर हैं और इनकी रुचि पावर लिफ्टिंग और फिटनेस स्पोर्ट में है। और विनीत शर्मा ने बताया कि रूबरू मिस्टर इंडिया कंपनी पुरुष प्रतियोगिता के प्रतियोगिताओं के क्षेत्र में 70% हिस्सेदारी करती है और वह यह प्रतियोगिता वर्ष 2014 से संचालित कर रही है। इस बार इस कंपनी का यह 18वां सत्र था। और रूबरू मिस्टर इंडिया का पूरे विश्व में अधिकतम संख्या में इंटरनेशनल मॉडलिंग कंपटीशन और चैंपियनशिप के से संबंध रखने का रिकॉर्ड है। और इसके अलावा इसी कंपनी में भारतीय मूल के सबसे ज्यादा लोगों को अंतर्राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता में पुरस्कार और खिताब दिलाए हैं। तो इस तरह के किसी को पुरस्कार मिलते हैं तो उसके बारे में याद रखिएगा। हाल ही में पश्चिम मध्य रेल भोपाल मंडल के रानी कमलावती रेलवे स्टेशन को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा 5 स्टार ईट राइट स्टेशन प्रमाणित किया गया है। और रानी कमलावती रेलवे स्टेशन को खाद्य सुरक्षा और स्वच्छता के अनुपालन, स्वस्थ आहार की उपलब्धता, तैयारी के समय भोजन का प्रबंधन, खाद्य अपशिष्ट प्रबंधन, स्थानीय और मौसमी भोजन को बढ़ावा देने और खाद्य सुरक्षा स्वस्थ आहार के बारे में जागरूकता पैदा करने के आधार पर आंका गया है। ईट राइट स्टेशन पहल एफ एस एस ए आई और एफ एम सी जी प्रमुख द्वारा शुरू की गई है और रीट, ईट राइट इंडिया मूवमेंट का एक हिस्सा है, जिसका उद्देश्य रेलवे स्टेशनों पर स्थित खानपान इकाइयों में खाद्य सुरक्षा और स्वच्छता को स्वच्छता को बढ़ावा देना है। और सघन जांच और निरीक्षण के बाद रानी कमलावती रेलवे स्टेशन को 5 स्टार रेटिंग दी गई है। और इससे पहले किस नाम से जानते थे आप लोग बताइएगा, नाम बदल बदला गया है इसका। ये 26 अक्टूबर 2022 को सतपुड़ा टाइगर रिजर्व सोहागपुर के उप संचालक ने बताया कि मध्य प्रदेश स्थापना दिवस के अवसर पर एक जिला एक उत्पाद के तहत सतपुड़ा टाइगर रिजर्व नर्मदापुरम द्वारा एक से छह नवंबर तक पनारपानी गार्डन पचमढ़ी और परसापानी नर्मदापुरम में वाटरफ्लाई फेस्टिवल मनाया जाएगा। और उप संचालक ने जानकारी दी कि पर्यटकों के साथ वन्य प्राणी संरक्षण सप्ताह एक से छह नवंबर तक की अवधि के लिए चयनित एवं पुरस्कृत बच्चों और अनुभूति कार्यक्रम के विभिन्न कार्यक्रमों में प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान प्राप्त करने वाले बच्चों को सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में भ्रमण कराया जाएगा। बच्चों को गाइड और नेचुरलिस्ट के द्वारा बटरफ्लाई के रहवास, जीवन चक्र और उनके संबंधित अन्य जानकारी के संबंध में फील्ड विजिट कराई जाएगी और इन गतिविधियों के माध्यम से बच्चों में बटरफ्लाई के लिए संवेदनशीलता का संचरण भी होगा। तो ये आपको देखने को मिलेगा सतपुड़ा टाइगर रिजर्व में। ये आप देखेंगे कि 28 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई पटेल ने डॉक्टर अरविंद कुमार शुक्ला को राजमाता विजयाराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर का कुलपति नियुक्त किया है। और वर्तमान में आप देखिए डॉक्टर अरविंद कुमार शुक्ला परियो, परियोजना समन्वय A I C I P micro nutrients भारतीय मृदा विज्ञान संस्थान भोपाल के पद पर काम कर रहे थे और इस विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में उनका कार्यकाल पदभार ग्रहण करने की तिथि से पांच साल के लिए रहेगा। और राजमाता विजयाराजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर की स्थापना मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2008 के अध्यादेश संख्या चार द्वारा असाधारण गैर संख्या 507 दिनांक उन्नीस अगस्त 2008 को जे एन के वी वी जबलपुर को विभाजित करके दूसरे किसी विश्वविद्यालय के रूप में अधिसूचित किया गया था। पहला ये जबलपुर में खोला गया था। और आप देखेंगे कि आर भी एस के वी वी अधिनियम नवंबर दो हज़ार चार नवंबर 2009 के अनुसार बागवानी और पशु चिकित्सा विज्ञान और पशुपालन अनुसंधान गतिविधियां पांच क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान स्टेशनों मुरैना, खरगोन, झाबुआ, इंदौर, सीहोर के माध्यम से संचालित की जाती हैं। और चार क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र ग्वालियर, मंदसौर, उज्जैन और खंडवा है। चार विशेष अनुसंधान केंद्र एंटखेड़ी, बगवई, जावरा और बड़वा में है। बाईस अखिल भारतीय समन्वय अनुसंधान परियोजनाएं और कृषि प्रणाली की उत्पादकता और लाभप्रदता बढ़ाने के लिए कई तदर्थ परियोजनाएं भी हैं। क्या परियोजनाएं भी देखने को मिलेगी। ये आप देखेंगे 28 अक्टूबर 2022 की खबर है। Madhya Pradesh state cooperative dairy federation द्वारा सांची उत्पादों को प्रदेश के गांव-गांव तक पहुंचाने का निर्णय लिया गया है और इसके तहत उज्जैन दुग्ध संघ द्वारा जिले के पाल खंदा और नरवा ग्राम में सांची उत्पाद के विक्रय केंद्र शुरू किए गए हैं और इससे ग्रामीणों को सांची उत्पादों की सुविधा के साथ ही स्थानीय लोगों को रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। और मुख्य कार्यपालक अधिकारी उज्जैन सहकारी दुग्ध संघ डॉक्टर सी वी सिंह ने बताया कि सांची ग्रामीण विक्रय केंद्रों की स्थापना सतत रूप से जारी रहेगी। कोशिश की जाएगी कि दुग्ध संघ से संबंधित सभी दुग्ध सहकारी समितियों को ग्रामीण सांची के विक्रय केंद्र पार्लर के रूप में विकसित किया जाए और इसके लिए सभी आवश्यक सुविधाएं भी उन्हें उपलब्ध कराई जाएं। 1980 में ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम के माध्यम से मध्य प्रदेश में सहकारी क्षेत्र में समन्वय समन्वित डेयरी विकास की गतिविधियां संचालित करने के लिए मध्य प्रदेश सहकारी सोसाइटी अधिनियम 1960 के अंतर्गत मध्य प्रदेश दुग्ध महासंघ सहकारी मर्यादित इसमें वर्तमान में MP state cooperative dairy federation की स्थापना की गई थी और इसी के साथ आनंद प्रणाली पर त्रिस्तरीय सहकारी संस्थाओं का गठन हुआ है। इसके अंतर्गत प्रथम स्तर पर आप देखें लगभग सात हजार ग्रामीण दुग्ध सहकारी समितियां, द्वितीय स्तर पर छह सहकारी दुग्ध संघ और जिसके मुख्यालय भोपाल, इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, जबलपुर, सागर में देखने को मिलेंगे। और राज्य स्तर पर एमपी स्टेट को कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन काम कर रहा है। चलिए अगली खबर है ये आपकी। ये आप देखें 28 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के शासकीय महाविद्यालय में कार्यरत शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन और योगदान को प्रोत्साहन करने के लिए लागू स्वर्गीय श्री लक्ष्मण सिंह गौड़ स्मृति पुरस्कार के नियमों में संशोधन किया गया है। क्या बदला गया है? शिक्षा के उत्थान में निरंतर कार्य करने वाले बालों को प्रोत्साहन देने के लिए स्वर्गीय श्री लक्ष्मण सिंह गौड़ स्मृति पुरस्कार के लिए प्राचार्यों, शिक्षकों और अध्ययनरत विभिन्न संकाय के विद्यार्थियों के साथ अब शासकीय महाविद्यालयों में काम करने वाले ग्रंथपाल, क्रीड़ा अधिकारी, तृतीय और चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को भी सम्मिलित करने का निर्णय लिया है। यह पुरस्कार प्रति वर्ष पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस पर दिया जाता है। और स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह गौड़ स्मृति पुरस्कार में राज्य स्तर पर दस प्राचार्य, पचास शिक्षक, बीस ग्रंथपाल, बीस क्रीड़ा अधिकारी, चालीस आप देखिए तृतीय श्रेणी के कर्मचारी, चालीस आप देखेंगे चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी और दो सौ पचास विद्यार्थी, स्नातक से दो सौ और स्नातकोत्तर से आप देखेंगे पचास, यानी कि ढाई सौ है ना ये टोटल का चयन किया जाएगा। और इस पुरस्कार में कुल दस प्राचार्य को क्रमशः एक एक लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा इनाम के रूप में, पुरस्कार के रूप में। इसी प्रकार आप देखें पचास शिक्षकों को क्रमशः पचहत्तर पचहत्तर हजार रुपये, बीस ग्रंथपाल को क्रमशः पचहत्तर पचहत्तर हजार रुपये, बीस क्रीड़ा अधिकारी को क्रमशः चालीस चालीस हजार रुपये और चालीस तृतीय श्रेणी कर्मचारी को क्रमशः चालीस चालीस हजार और चालीस चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों को क्रमशः तीस तीस हजार रुपये का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। और स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह गौड़ पुरस्कार में चयनित कुल दो सौ पचास स्नातक और स्नातकोत्तर विद्यार्थियों को पचास पचास हजार रुपये और प्रशस्ति पत्र के रूप में दिया जाएगा। और स्वर्गीय लक्ष्मण सिंह गौड़ स्मृति पुरस्कार के लिए प्राचार्य अपना आवेदन क्षेत्रीय अतिरिक्त संचालक को भेजेंगे और प्राचार्य के लिए विषय एवं संकाय का बंधन नहीं होगा। अतिरिक्त संचालक सभी संभागों के लिए पृथक पृथक संभागों में सर्वोच्च गुणा गुणांक प्राप्त करने वाले दो दो प्राचार्यों का पैनल तैयार करेंगे। और इस प्रकार आप देखेंगे दस संभागों में से कुल बीस प्राचार्यों के नाम तय किए जाएंगे। और प्रत्येक महाविद्यालय के लिए प्राचार्य द्वारा सक्षम अधिकारी गुणानुक्रम के आधार पर अपने महाविद्यालय संस्थान से सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले प्रत्येक संकाय में से एक शिक्षक, एक ग्रंथपाल, एक क्रीड़ा अधिकारी, एक तृतीय और एक चतुर्थ श्रेणी अधिकारी चयन किया जाएगा। और महाविद्यालय द्वारा चुने गए शिक्षकों, ग्रंथपालों, क्रीड़ा अधिकारियों और तृतीय चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों की सूची से क्षेत्रीय अतिरिक्त संचालक अपने क्षेत्राधिकार से अधिकतम दस शिक्षकों, चार ग्रंथपालों, चार क्रीड़ा अधिकारियों और आठ तृतीय और चतुर्थ आठ चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों का पैनल तैयार कर आयुक्त उच्च शिक्षा को प्रेषित करेगा, प्रेषित करेगा। और इस प्रकार आप देखें सभी क्षेत्रीय अतिरिक्त संचालकों से सौ शिक्षकों, चालीस ग्रंथपाल, चालीस क्रीड़ा अधिकारी और अस्सी तृतीय और तृतीय श्रेणी और 80 चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारियों के नाम होंगे। और प्रत्येक संभाग से अलग अलग महाविद्यालयों से कला, वाणिज्य विज्ञान, गृह विज्ञान, विधि संकाय जैसे महाविद्यालय में लागू होगा। गुणानुक्रम के आधार पर स्नातक स्तर पर प्रत्येक संकाय से चार विद्यार्थी अर्थात प्रत्येक संभाग से बीस बीस विद्यार्थियों को चयन किया जाएगा। और स्नातकोत्तर स्तर पर प्रत्येक संकाय से सभी वर्गों में से सर्वोच्च गुणांक प्राप्त करने वाले एक एक विद्यार्थी का चयन किया जाएगा। और क्षेत्रीय अतिरिक्त संचालक अपने क्षेत्र के महाविद्यालयों से प्राप्त नामों की सभागार सूची तैयार करेंगे और गुणानुक्रम के आधार पर विद्यार्थियों का अंतिम चयन कर आयुक्त तो उच्च शिक्षा को भेजेंगे। और इस प्रकार दस संभागों से स्नातकोत्तर स्तर पर समस्त संकायों से अधिकतम पचास विद्यार्थियों के नाम और स्नातक स्तर पर आप देखें अधिकतम 200 विद्यार्थियों के मान से 10 संभागों से 250 विद्यार्थियों के नाम आयुक्त उच्च शिक्षा को प्राप्त होंगे टोटल। चलिए ये भी याद रखिएगा। अब बोल दो क्या क्या याद रखें, तो सब कुछ याद रखना है। एक खबर आप देखिए कि 30 अक्टूबर 2022 को मुरैना पहुंचे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा है कि मुरैना जिले में नवंबर में तीन दिवसीय कृषि मेले का आयोजन किया जाएगा। और कृषि मंत्री ने कहा है कि तीन दिवसीय कृषि मेला 11, 12 और 13 नवंबर को आयोजित किया जाएगा। उन्होंने कृषि मेले की तैयारियों को लेकर अधिकारियों को निर्देश भी दिए हैं। इस कृषि मेले का आयोजन भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा संयुक्त रूप से यानी कि मिलकर किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इस कृषि मेले में प्रदेश और देश से विभिन्न प्रकार के स्टार्टअप आएंगे और इसके साथ ही इसमें इस मेले में खेती में नई टेक्नोलॉजी की झलक दिखाई जाएगी। इस मेले के माध्यम से अंचल के किसानों को नई टेक्नोलॉजी के उन्नत खेती के बारे में बताया जाएगा। यह ग्वालियर चंबल अंचल के किसानों के लिए एक ऐतिहासिक मेले के रूप में होगा और इससे अंचल के किसानों को काफ़ी लाभ भी प्राप्त होगा, क्या फायदा भी प्राप्त होगा। ठीक है, अगली खबर है आप देखेंगे 29 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले से पांच में पांच दिवसीय उद्भव इंटरनेशनल डांस फेस्टिवल की शुरुआत हुई। इसमें भारत सहित पांच देशों से 700 से ज़्यादा कलाकार भाग ले रहे हैं, प्रस्तुति दे रहे हैं। इस अंतर्राष्ट्रीय डांस कार्निवल में भारत सहित ताइवान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, श्रीलंका की 30 टीमें शामिल हुई हैं। ग्वालियर के फूलबाग मैदान से कार्निवल शुरू हुआ, जिसमें भारत सहित पांच देशों के कलाकारों ने मार्च निकाला। इस दौरान शहर के चौराहों पर ताइवान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, श्रीलंका के कलाकारों ने अपने देशों की सांस्कृतिक प्रस्तुतियां भी दी हैं। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए ताइवान के राजदूत वोसुआन गेर ने कहा है कि भारत और ताइवान संस्कृति और शिक्षा के कई कार्यक्रम कर रहे हैं। दोनों देशों के कलाकार एक दूसरे देशों में जाकर बहुत कुछ सीख रहे हैं। अब कोविड के बाद पहली बार ताइवान की टीम भारत आकर खुश है। और ताइवान कलाकारों ने कहा है कि भारत की संस्कृति समृद्ध है, वहीं ताइवान के कल्चर से बहुत अलग है। यही वजह है कि भारत में आने के बाद उनको बहुत कुछ सीखने जानने को मिलेगा। कश्मीरी कलाकारों ने कहा है कि वो पहली बार ग्वालियर में कश्मीरी लोक संस्कृति की प्रस्तुतियां देने आए हुए हैं।
ये आप देखेंगे अगली खबर है आपकी। 29 अक्टूबर 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री साहब ने भोपाल के डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी नगर कोलार में कोलार में कोलार तिराहे से गोड़ गोल जोड़ तक 222 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली भोपाल की सबसे लंबी सिक्स लेन सीसी सड़क का भूमि पूजन किया है। क्या है? भूमि पूजन किया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि इस सड़क का निर्माण एक साल में पूरा होगा। इससे कोलार की जनता को ट्रैफिक की समस्या से निजात भी मिलेगी। और इस सड़क की लंबाई 15 किलोमीटर व चौड़ाई आप देखिए 105 फीट होगी और मार्ग में डिवाइडर के साथ फुटवा फुटपाथ भी बनाए जाएंगे। व मार्ग के बीच पड़ने वाले चौक चौराहों का सौंदर्यीकरण के साथ आसपास की अतिरिक्त भूमि पर पार्किंग निर्माण भी कराया जाएगा। यह रोड कोलार की 5 लाख आबादी के लिए उपयोगी हो होने के साथ अब्दुल्लागंज, मंडीदीप, सलकनपुर, हरदा, टिमरनी और अन्य जगहों से आने जाने वाले करीब 5 से 6 जिलों के लोगों के लिए उपयोगी होगी। और पूरी सड़क पर सीसीटीवी कैमरे लगेंगे और इन कैमरों को पुलिस कंट्रोल रूम से जोड़ा जाएगा। सड़क निर्माण के दौरान कई पुल पुलियों का भी निर्माण किया जाएगा और 222 करोड़ रुपए की राशि से निर्मित होने वाली इस सड़कों से कोलार की ट्रैफिक समस्या में सुधार के साथ ही क्षेत्र की कनेक्टिविटी कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी। इससे क्या होगी? कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी। 31 अक्टूबर 2022 को भोपाल सहकारी दुग्ध संघ के मुख्य कार्यपालन अधिकारी आरपी एस तिवारी ने बताया कि भारतीय खाद्य सुरक्षा मानक प्राधिकरण द्वारा भोपाल सहकारी दुग्ध संघ को विभिन्न मानकों के आधार पर 101 अंकों के साथ एक प्लस ग्रेड प्रदान किया गया है। और आरपीएस तिवारी ने बताया कि प्रदेश के किसी भी दुग्ध संघ को पहली बार इतने अंक प्राप्त हुए हैं और पिछले वर्ष भी दुग्ध संघ को छियानवे अंकों के साथ ए ग्रेड मिला था। भोपाल सहकारी दुग्ध संघ को विभिन्न मानकों के आधार पर 106 में से 101 अंक दिए गए हैं। ए प्लस ग्रेड के लिए पंचानवे में से 106 अंक, पंचानवे से 106 अंक श्रेणी सर्वोत्तम सर्वोत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए निर्धारित है। और याद रहे, भोपाल दुग्ध संघ को यह अंक सभी आयाम में स्वच्छता, अनुभव और तकनीकी ज्ञान से संपन्न स्टाफ, दूध और दुग्ध उत्पादनों के बेहतर प्रबंधन, कोल्ड स्टोरेज का हर 2 घंटे में तापमान मापन, द्वार पर plastic step curtain, double door stalling आदि में प्राप्त हुए हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे अक्टूबर महीने की जो भी घटनाएं घटी हैं मध्य प्रदेश में, उनका एक कहानी हो गई, ओवरव्यू ले लिया हम लोगों ने। अब आप लोग बताइएगा किसी और, और टॉपिक के बारे में बात करनी है। और अगली क्लास में तो हम लोग नवंबर 2022 में जो घटनाएं घटी हैं मध्य प्रदेश में उनका भी एक ओवरव्यू लेंगे। आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए, ठीक है।